भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से अपने कुशल नेतृत्व में पूरे भारत को एक गौरव प्रदान किया है, वैश्विक स्तर पर भी अपनी एक विशिष्ट पहचान बनाई है और उनके कद्दावर व्यक्तित्व के सामने सभी बौने हैं। बिहार कैसे अपराध मुक्त हो, क्योंकि महागठबंधन में शामिल होने के बाद ये सारी परिस्थितियाँ और तेज़ी से बढ़ी हैं, अपराध बढ़े हैं, तो ये यह कैसे रुके, इस खेला को रोकने की आवश्यकता है। बाद बाकी राजनीतिक खेला तो गणित के आधार पर चलता है।
नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप live cities देख रहे हैं। हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व उप मुख्यमंत्री Tarkishore Prasad हैं। सर, लगातार नीतीश कुमार समाधान यात्रा कर रहे हैं, लेकिन उन पर कुर्सियां चल रही हैं तो कहीं पर उन्हें कुछ अपशब्द कहे जा रहे हैं। क्या लग रहा है, काला झंडा भी दिखाया जा रहा है, आपको लग रहा है कि बिहार में उनका समाधान यात्रा सफल हुआ?
नहीं, देखिए, महागठबंधन में में शामिल होने के बाद माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने जिस प्रकार से बिहार को अपराधियों के हाथ सौंप दिया है, स्वाभाविक है कि एक गुस्सा बिहार के तमाम लोगों का है और मुझे लगता है कि इस तरह के समाधान यात्रा से बिहार की समस्याओं का कोई समाधान नहीं होना है। उन्हें तो आम लोगों से रूबरू होना चाहिए, आम लोगों से मिलकर उनकी भावना को और बिहार की जो कठिनाइयां हैं उनको समझने का प्रयास करना चाहिए। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि उनको समस्याओं की समझ नहीं है। लंबे अरसे तक वो बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन उन समस्याओं को अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन आज जिस प्रकार से वो पंगु हो चुके हैं राजनीतिक दृष्टि से, क्योंकि महागठबंधन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को दो दो तीन और मंत्री बनाने हैं, राष्ट्रीय जनता दल के नेता श्री तेजस्वी यादव जी को मुख्यमंत्री बनना है, इसके लिए राष्ट्रीय जनता दल प्रयास कर रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए जनता दल यूनाइटेड के नेता बेचैन हैं। लेकिन जो अभी एक संवैधानिक दायित्व उन्हें मिला है और बिहार की जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को देखने की आवश्यकता है, उन्हें आवाम के बीच में जाना होगा और उन चीज़ों को समझकर बिहार कैसे बेहतर हो उसके लिए उनको काम करना चाहिए। लेकिन इन सारी चीज़ों से दूर वो वही पुराने घिसे पिटे जो कार्यक्रम होते हैं यात्रा के, उसी पर चल रहे हैं। कोई नई बात समाधान यात्रा के दौरान नहीं आ रही है।
सर, ये सवाल ये भी उठ रहा है कि लगातार विपक्षी एकता एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तमाम बड़े नेताओं से मिलते हैं, अब तेजस्वी यादव जा रहे हैं, बीते दिन तस्वीरें साझा की हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की है। क्या लग रहा है, विपक्षी एकता को एकजुट कर पाएंगे? चौबीस में आपको हरा पाएंगे?
नहीं, देखिए देखिए भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से अपने कुशल नेतृत्व में पूरे भारत को एक गौरव प्रदान किया है और वैश्विक स्तर पर भी अपनी एक विशिष्ट पहचान बनाई है और उनके कद्दावर व्यक्तित्व के सामने सभी बौने हैं। और जनता दल यूनाइटेड अपने बूते जब बिहार में सरकार बनाने की स्थिति में नहीं रही विगत सत्रह वर्षों में, जबकि लगातार श्री नीतीश कुमार जी सरकार के किसी न किसी रूप में मुखिया रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर या राष्ट्रीय जो राजनीतिक फलक फलक है उस पर उनकी कोई ऐसी पहचान नहीं बन पाई है कि जो राष्ट्रीय स्तर के विपक्षी दल हैं उनको नेता के रूप में स्वीकार करें। इसलिए इस तरह के सपनों को देखना छोड़कर बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में जो दायित्व मिला है उसका निर्वहन बेहतर ढंग से हो, ये ज़्यादा बेहतर है।
एक आखिरी सवाल है सर, लालू प्रसाद यादव भी देश आ चुके हैं, क्या लग रहा है तेईस में बिहार में खेला होगा क्या, नीतीश कुमार को हटाया जाएगा?
नहीं देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि राजनीतिक खेला तो अलग चीज़ है, लेकिन अपराधियों के द्वारा जो खेला बिहार के अब निर्दोष आवाम के साथ हो रहा है उस पर कैसे रोक लगे। सात दलों की सरकार है और इस महागठबंधन में राष्ट्रीय जनता दल सबसे बड़े दल के रूप में है और उनके वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो हम तो अपेक्षा करेंगे कि बिहार कैसे अपराध मुक्त हो, क्योंकि महागठबंधन में शामिल होने के बाद ये सारी परिस्थितियाँ और तेज़ी से बढ़ी हैं, अपराध बढ़े हैं, तो ये यह कैसे रुके, इस खेला को रोकने की आवश्यकता है। बाद बाकी राजनीतिक खेला तो गणित के आधार पर चलता है और फिर आने वाले दिनों में 2024 और 2025 में हम सब केंद्र में और राज्य में बेहतर सरकार बनाएंगे, जिससे कि बिहार में जिस प्रकार की परिस्थितियां बन गई है उससे निजात दिलाना हम सबों का विपक्ष के नाते एक बड़ा दायित्व है और उस दायित्व के नाते हम सब सरकार में आकर निश्चित तौर पर बिहार कैसे अपराध मुक्त हो इसके इसके लिए काम करेंगे। और अभी विपक्ष के रूप में जो विपक्ष का दायित्व है उसका निर्वहन सदन से लेकर सड़क तक करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद। साफ उन्होंने कहा है कि लालू यादव के बिहार आने के खेला का पता नहीं, लेकिन जिस तरीके से अपराध चरम सीमा पर है बिहार में, उस पर खेला होना चाहिए, उस पर लगाम लगना चाहिए। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कह दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष नीतीश कुमार फिलहाल बहुत बौने हैं, अभी बहुत समय लग गया उन्हें आगे बढ़ने में। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।